आज का यह वीडियो इस पेसली उन कैंडिडेट्स के लिए हैं जो बिहार P.S.C. एक्जाम की तयारी कर रहे हैं। 68BP.S.C. के लिए जो प्रिलिम्स और मिन्स होना है उसके लिए एक नया नोटिफिकेशन जारी किया गया है। इसकी जानकारी सभी कैंडिडेट को होना जरूरी है। इस नयू नोटिफिकेशन के अकॉर्डिंग ये कहा गया है कि 68BP.S.C. एक्जाम होना है। तो अब प्रिलिम्स में अगर आप गलत उत्तर देते हैं या गलत आंसर करते हैं तो वहाँ पर निगेटीव मार्किंग भी रहेगा। वहाँ पर भी 0.25 नमबर आपके काटे जाएंगे अब इसके बाद बात करते हैं मेंस एक्जाम के बारे में मेंस एक्जाम में क्या चेंजेस हुए है इसके बारे में भी आप जाने रहें अब यहाँ पर यह कह दिया गया है कि मेंस एक एसे का पेपर भी होगा एसे जो कि 300 नंबर का होगा और इसमें 3 घंटे का समय दिया जाएगा इसके साथ ही इसमें optional subject भी होगा जो कि अब MCQ के द्वारा पूछा जाएगा मतलब यह है कि optional subject में जो question पूछे जाएंगे वो objective type के होंगे और यह 100 नंबर का होगा और इसमें 3 घंटे का समय दिया जाएगा notification के according यह कहा गया है कि जो जनरल हिंदी का question paper होगा उसमें 30% नंबर आपको लाना ही होगा तब ही आप पास होगे और इसके साथ ही जो optional subject है उसमें भी आपको पास होना जरूरी है इसमें यह कह दिया गया है कि जो जनरल वाले हैं उनको 40% जो OBC वाले हैं वो 36.5% जो OBC में भी और भी पीछे हैं जिने हम अत्यंत पिछड़ा वर्ग बोलेंगे उनको 34% SCST महिलाओं और दिव्यांग उम्मिद्वारों के लिए उनके लिए 32% लाना अनिवार होगा मतलब कि इतना नमबर आपको तो लाना ही होगा लेकिन हाँ यहाँ यहाँ पर यह कहा गया है कि जो सामान नहीं हिंदी है जनरल हिंदी है और जो वैकल्पिक विश है optional subject है इनके नमबर नहीं जोड़े जाएंगे इसका मतलब है कि GS1 में GS2 में और AC के पेपर में जितना नमबर आपको दिया जाएगा उनको जोड़ करके ही merit list तयार की जाएगी फिर बताया जाएगा कि आप मेंस exam में पास हैं या नहीं है